दोस्तों, शरीर के अनचाहे बालों को जड़ से हटाने का बहुत ही बढ़िया घरेलू नुस्खा आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस वीडियो में मैं आपके लिए तीन अलग-अलग तरह की रेमेडी लेकर आई हूँ, जिससे कि आप अपने अनवांटेड हेयर से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। आपके चेहरे पर यदि छोटे-छोटे बाल हैं, होठों के ऊपर बाल हैं या पूरे चेहरे पर फेशियल हेयर है, छोटे-छोटे बाल हैं दोस्तों, उन्हें अगर आप हटाना चाहते हैं तो आप तीनों में से कोई भी एक रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने अंडर आर्म्स पर शरीर के किसी भी हिस्से के अनचाहे बालों को आसानी से रिमूव कर शक्कर लिया है। ज़्यादातर नींबू भी हमारे रसोई घर में होता है, शक्कर सभी के घर होती है। शक्कर के जो बारीक बारीक से कण हैं ना दोस्तों, अभी मैं आपको बताऊंगी कैसे इस्तेमाल करना है। ये जब हम शक्कर के द्वारा मसाज करते हैं तो ये हमारे बालों पर रगड़ खाती है, बाल हमारे खींचते हैं, जड़ से कमज़ोर होते हैं और बाल हमारे बिल्कुल ही जड़ से समाप्त होते हैं। किस तरह से बनाना है चलिए देखते हैं। यदि शक्कर के दाने बहुत बड़े-बड़े हैं, बहुत मोटे दाने की शक्कर है दोस्तों, हल्का सा कूट लें। आप देख रहे हैं मेरे यहाँ की भी जो शक्कर है इसके दाने बहुत ज़्यादा बड़े हैं, इन्हें मैं थोड़ा सा बारीक कर रही हूँ। इमाम दस्ते में डाल दिया है और शक्कर को थोड़ा सा बारीक, फाइन पाउडर नहीं बनाना है, मोटा-मोटा ही रहने देना है। ये देखिए, अब आप अंतर देख सकते हैं, थोड़ी सी दरदरी हो गई है, मोटी-मोटी सी ही है। और ये शक्कर जब हम इस पैक में मसाज करेंगे शक्कर के द्वारा ना दोस्तों, तो शक्कर जो होती है चिपचिपी भी होती है, बालों को खींचती है और तेज़ी से बालों को हटाने का काम करती है। हमारे स्किन में चमक भी आती है। लेमन, लेमन क्या करेगा, कई बार जैसे हमारे अंडर आर्म्स है, हमारी जो बगल होती है वहाँ पर कालापन आ जाता है, जहाँ पर भी हम लोग ज़्यादा अनवांटेड हेयर, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आधा नींबू का रस डालना है शक्कर में। लेमन जूस क्या करता है दोस्तों, एक नेचुरल ब्लीच के जैसा काम करता है। ये देखें, तो मैं इस तरह से नींबू को निचोड़ती जा रही हूँ। जो भी इसके सीड्स, जो भी इसके बीज आ रहे हैं, उन बीजों को मैं अलग करती जा रही हूँ। और लेमन जो होता है, जब शक्कर के साथ मिलाकर हम इस पैक में इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारे बालों की जड़ों को कमज़ोर करता है। आसपास की हमारी जो त्वचा जिसमें कालापन आ गया है उसे तेज़ी से ब्लीच करता है, नेचुरल ब्लीच होता है और स्किन में गोरापन आता है। तो कालेपन, दाग धब्बों को हटाएगा लेमन जूस। तीसरी चीज़ इसमें जो हम इस्तेमाल करेंगे पेस्ट। आपको यहाँ पर केवल वाइट वाला टूथपेस्ट का ही इस्तेमाल करना है, आपको जेल वाले टूथपेस्ट का इस्तेमाल नहीं करना है। जो टूथपेस्ट होता है वो भी एक बहुत ही बढ़िया ब्यूटी प्रोडक्ट होता है। शक्कर, नींबू का रस, एक चम्मच शक्कर, नींबू का रस लिया मैंने एक चम्मच, और पेस्ट लेना है आपको, इतना लेना है जितना कि आप लोग रोज़ ब्रश में लगाते हैं। यदि इस रेमेडी को आप शरीर में और ज़्यादा लगाना चाह रहे हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही बना रही हूँ। और तीनों चीज़ों को खूब अच्छी तरह से मिक्स करना है। जब कोलगेट पेस्ट के साथ हम इसे लगाते हैं, इस पेस्ट को लगाते हैं दोस्तों और मसाज करते हैं ना, तो जहाँ जहाँ पर भी आपके अनवांटेड हेयर है वहाँ पर मसाज करेंगे तो वहाँ के बाल जड़ से कमज़ोर होंगे और थोड़ा बहुत खींचते हैं शक्कर से, और वे जब आप इसे पाँच मिनट तक मसाज करेंगे, पाँच मिनट लगा रहने देंगे, अपने आप ही बालों की जड़ें कमज़ोर होंगी और बाल उस जगह से हट जाएंगे। वैसे तो दोस्तों हम लोग अनवांटेड हेयर को रिमूव करने के लिए कई बार हम लोग ब्लीच कराते हैं, कई बार हम लोग वैक्सिंग कराते हैं, लेज़र का सहारा लेते हैं। ये सारी चीज़ें बहुत ही बेकार हैं। हमारी स्किन भी लूज़ हो जाती है, कालापन आने लग जाता है, बल्कि और ज़्यादा काले काले छोटे छोटे से हार्ड बाल भी आने लगते हैं। बहुत ही जल्दी हमारी त्वचा पर रिंकल्स आने लगते हैं। तो उससे तो अच्छा है दोस्तों हम नेचुरल चीज़ों का यहाँ पर इस्तेमाल करें। आप देख रहे हैं ये जो टूथपेस्ट, शक्कर और नींबू का रस, तीनों पैक को मैं आपको लगाकर दिखा रही हूँ। आपको इस पेस्ट को, इस पैक को वहाँ लगाना है जहाँ के बाल आप रिमूव करना चाहते हैं। मान लीजिए आप अंडर आर्म्स के बाल रिमूव करना चाहते हैं, ऐसे ही आपको वहाँ पर मसाज करना है। पाँच मिनट तक लगातार मसाज करना है, पाँच मिनट ऐसे ही रहने दें। इसके बाद थोड़ा सा गीले कपड़े से रगड़ते हुए इसे निकालें। बालों की उल्टी डायरेक्शन में रगड़ते हुए आपको इसे रिमूव करना है। इसके साथ ही साथ आपके जो छोटे-छोटे बाल होंगे वो भी उस जगह से हट जाएंगे। यहाँ पर मैंने नींबू का छिलका लिया है, ये देखिए, और नींबू के छिलके से ही मैंने मसाज की है। वही नींबू लिया है जिसका रस मैंने निचोड़ लिया है और इस तरह से आपको रगड़ कर निकालना है। दस मिनट इसे ऐसे ही रहने दिया, पाँच मिनट मुझे मसाज करने में लगा, पाँच मिनट रहने दिया और इस तरह से नींबू के छिलके से रगड़ते हुए आपको इसे निकालना है। जो भी छोटे-छोटे रोए होंगे ना, बाल होंगे ना, उस जगह से हट जाएंगे। वहाँ की त्वचा में गोरापन आएगा, वहाँ की त्वचा में कसाव आएगा, ग्लोइंग स्किन भी होगी। तो ये बहुत ही सेफ रेमेडी है दोस्तों, जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ना आपके चेहरे पर, त्वचा पर रिंकल्स आएंगे, ना ही कालापन आएगा। लेमन जूस जो होता है दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया ब्लीच का काम करता है, कालेपन की ज़िद्दी परत को तेज़ी से हटाने का काम करता है। देखिए मैंने अपने हाथ को धो लिया है, साफ कर लिया, अभी धोया नहीं है, सिर्फ पोंछ के दिखाया है। जो भी बाल होंगे बारीक बारीक वो भी निकल जाएंगे। तो रेमेडी नंबर टू है दोस्तों, एक आयुर्वेदिक रेमेडी शेयर कर रही हूँ। रेमेडी नंबर टू में जो कि आपके अनचाहे बालों को तेज़ी से हटाएगा, हल्दी और बेसन। बेसन का इस्तेमाल बहुत पुराने समय से ही स्किन के कॉम्प्लेक्शन को लाइटन और ब्राइटन करने के लिए किया आता जा रहा। हम लोग उपटन की तरह इस्तेमाल करते हैं। आप चाहें तो बेसन और हल्दी की मदद से बहुत आसानी से अपने अनचाहे बालों से छुटकारा पा सकते हैं। तो इस नेचुरल रेमेडी का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। यहाँ पर दो चम्मच बेसन लिया है, आधा चम्मच हल्दी डाला है और साथ ही साथ आधा चम्मच आपको शक्कर डालना है। शक्कर डालें या शहद डालें, दोनों में से एक चीज़ डालना है। शहद है तो शहद डालें, मैंने यहाँ पर शक्कर का इस्तेमाल किया है क्योंकि शहद सबके पास कई बार नहीं होता है, आपके पास है तो ज़रूर डालें। इसमें डाला है थोड़ा सा हल्का गुनगुना दूध डाला है मैंने, अच्छी तरह से मिलाएं। इस पेस्ट को गाढ़ा रखना है, आपको पतला बिल्कुल भी नहीं करना है। गाढ़े गाढ़े इस पेस्ट को उस जगह पर लगाएं जहाँ के बाल आपको हटाना है। बालों की डायरेक्शन में लगाएं। देखिए मैंने कितना गाढ़ा पेस्ट रखा है, अभी मैं आपको अपने हाथों पर लगाकर दिखा रही हूँ। इस पेस्ट को आपको अपने शरीर में, अपने हाथ पैरों पर आप इस रेमेडी को, बेसन की इस रेमेडी को पूरे चेहरे पर भी लगा सकते हैं। सभी रेमेडी हम चेहरे पर नहीं लगाते हैं, हाथ पैर पर ही लगाते हैं क्योंकि चेहरे की स्किन ज़्यादा सॉफ्ट होती है। परंतु बेसन, हल्दी, शक्कर और हल्का गर्म दूध, इस पैक को आप पूरे चेहरे पर लगाएं, 10 मिनट सूखने दें। 10 मिनट के बाद बालों की उल्टी डायरेक्शन में इसे रिमूव कर दें। मसाज करते हुए ही लगाना है ताकि जड़ें कमज़ोर हों और जो शक्कर है वो चिपचिपी होती है, बालों को खींचेगी और तेज़ी से बाल जड़ को छोड़ देंगे। उसके बाद 10 मिनट के बाद रगड़ कर निकालें इसे, आपको 100% इसका रिजल्ट मिलेगा। उसके बाद अपनी उस जगह को वॉश करें, साफ करें, कमाल का रिजल्ट मिलेगा। स्किन में गोरापन आएगा, सारे के सारे बाल जड़ से टूट जाएंगे। सप्ताह में दो बार इस रेमेडी का इस्तेमाल करें, एक सप्ताह के अंदर ही आप अपने शरीर के अनचाहे बालों से छुटकारा पा सकते हैं। तो इसका ज़रूर इस्तेमाल करें दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये देखिए मैं अपने हाथ दिखा रही हूँ दोस्तों, बिल्कुल साफ हो गए, जो छोटे-छोटे रोए थे वो भी निकल गए। इसके अलावा रेमेडी नंबर थ्री में एक चम्मच शक्कर, एक चम्मच शहद, दोनों को मिक्स करें और इससे मसाज करें। 10 मिनट के बाद रिमूव करें, 100% सारे बाल अलग होंगे।